आज मैं बनाने वाली हूँ मसाला भरवा भिंडी। अक्सर बच्चे हेल्दी भिंडी खाना पसंद नहीं करते हैं या बड़े भी इसे खाना पसंद नहीं करते हैं, तो आप इस तरीके से भिंडी को बना के देखिए और श्योरली मैं कह सकती हूँ कि बच्चे इसे बहुत ही स्वाद के साथ खाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Welcome to my channel Suchita's cooking में आपका स्वागत है। शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑल पे रखिए, जिससे कि सभी नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सके। तो टेस्टी भरवा भिंडी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे भिंडी ली है, एकदम फ्रेश और ताज़ी भिंडी है। इसे हमें धो के इस तरीके से कट लगा लेना है। सारी भिंडी को इसी तरीके से बना के हमें रेडी रखना है। तो भिंडी मैंने कट करके रेडी की है। अब हम मसाला बना लेते हैं। तो मसाला बनाने के लिए यहाँ पे पैन में मैंने तिल ऐड किए हैं और इसे हमें थोड़ा सा भूनना है। ये देखिए तिल का कलर चेंज हो गया है, इसे हम निकाल लेते हैं। अब सेम पैन में यहाँ पे मैंने ड्राई नारियल लिया है, इसे भी हमें थोड़ा सा भूनना है। तो तिल और नारियल भून चुके हैं, इसे अब हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो मिक्सी जार में ये दोनों चीज़ें मैं ऐड कर देती हूँ और इसे ग्राइंड कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने तिल और नारियल को ग्राइंड कर लिया है। एकदम अच्छे से फाइन पाउडर इसका बना लेना है। तिल और नारियल से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब सेम जार में मैं मूंगफली को भी ग्राइंड कर लेती हूँ। मूंगफली भी हमारी ग्राइंड हो चुकी है, इसे भी हम इसी में ऐड कर देते हैं। और अब हमें बाकी के मसाले भी इसमें ऐड करने हैं। तो यहाँ पे मैंने लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, ये भुना हुआ जीरा पाउडर है, garam masala पाउडर, हल्दी, थोड़ी सी चीनी, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, नमक स्वाद के अनुसार, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, दरदरा कुटा हुआ लहसुन, आधा लेमन लिया है मैंने यहाँ पे, उसका जूस हमें इसमें ऐड करना है, और एक चम्मच ऑयल। बहुत ही टेस्टी मसाला बनता है ये। अब सारा मसाला हमें अच्छे से मिला लेना है, एकदम अच्छे से मिक्स करना है।
अब सारा मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो यहाँ पे हमारा मसाला भी रेडी है और भिंडी भी। अब हम भिंडी में मसाले को इस तरीके से अच्छे से भर देने वाले हैं। ये देखिए, हमें बिल्कुल आराम से, हमें बिल्कुल भी कोई जल्दबाजी नहीं करनी है यहाँ पे, नहीं तो भिंडी जो होती है वो बहुत ही नाजुक होती है, टूट सकती है। तो हल्के हाथों से मसालों को इसमें भर देना है। तो अब सारे भिंडी में मसाला भर चुका है, भिंडी हमारी रेडी है। अब मैं इसे शैलो फ्राई कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में ऑयल ऐड कर दिया है। देखिए कितना थोड़ा ऑयल है। और अब हम सारे भिंडी को कढ़ाई में ऐड कर देते हैं और इसे एकदम लो फ्लेम पे पाँच मिनट तक कुक कर लेते हैं। कुक करने का टाइम थोड़ा सा कम ज़्यादा हो सकता है गैस की फ्लेम के अनुसार। तो ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और भिंडी हमारी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसे हम थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। ये देखिए कितने आसानी से फोर्क अंदर जा रहा है। तो भिंडी हमारी अच्छे से कुक हो चुकी है, सॉफ्ट हो गई है। अब इसे थोड़ा सा चला लेते हैं और बस इसे गर्मा गर्म हम सर्व कर लेते हैं। आप इस मसाला भरवा भिंडी को side dish की तरह परोस सकते हैं या फिर आप इसे चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे chapati के साथ, रोटी के साथ, जैसे चाहे वैसे खा सकते हैं। तो ये देखिए तैयार है। अब ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया गार्निश करें। बहुत ही डिलीशियस। ये देखिए मसाला बहुत ही अच्छे से कुक हो चुका है, एकदम बढ़िया तरीके से। ये देखिए है ना, बहुत ही बढ़िया। अब मैं भिंडी को थोड़ा सा तोड़ के भी दिखा देती हूँ कि ये कितनी सॉफ्ट बनी है। ये देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर बना के देखिए और बनाने के बाद मुझे कमेंट में ज़रूर लिख के भेजिए कि आपकी मसाला भरवा भिंडी कैसी बनी। तो अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं अगले रेसिपी में। Thanks for watching and please hit the like button.